डियर स्टूडेंट्स, आज हम समझेंगे क्या कंसेप्ट है quadratic equation in one variable with rational coefficients का। ठीक है, स्टार्ट करते हैं एक एग्जांपल से। देखें हमारे पास जो पॉलिनोमियल इक्वेशन है, जैसे आप जानते हैं कि टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus five x plus seven equal to zero. अगर मैं ये एक इक्वेशन लिख रहा हूँ, अब हमने इसमें ये बात चेक की कि इसमें जो हाईएस्ट एक्सपोनेंट है वेरिएबल एक्स की वो फाइव है। ठीक है, अब इस पावर टू होने की वजह से या इसकी डिग्री सेकंड होने की वजह से हम कहेंगे कि ये इक्वेशन जो है ये हमारे पास Quadratic Equations है। ठीक, तो इसी कॉन्सेप्ट को अब हम एक स्टैंडर्ड फॉर्म में, एक जनरल फॉर्म में लिखते हैं ताकि हम इसको ओवरऑल अप्लाई कर सकें। हम इस तरह से कहेंगे कि ऐसी इक्वेशन जिसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए हो, ठीक है, एक्स जो हमारे पास टर्म है उसका कोफिशिएंट बी हो और जो कांस्टेंट टर्म है वो हमारे पास सी हो, तो ऐसी इक्वेशन को हम कहेंगे कि ये क्या है जी, पॉलिनोमियल, एक पॉलिनोमियल इक्वेशन है, इसको हम कहेंगे जी Quadratic Equations है। तो बेसिकली इसमें x की जो पावर x variable की वो टू है इस वजह से। साथ ही हमने जो इससे बात समझी वो ये कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर जो कि एक रैशनल नंबर है ये ज़ीरो के इक्वल नहीं हो सकता। इसलिए नहीं हो सकता कि अगर सपोज यहाँ पर हम ए की जगह ज़ीरो पुट कर लेते हैं तो ये यहाँ पर एक्स स्क्वायर की मौजूदगी यानी यहाँ पर इंडिकेट होगी कि एक्स स्क्वायर नहीं है, और ये जो इक्वेशन है फिर एक linear equation in one variable की शेप में कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, इसलिए ए, ए जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ज़ीरो नहीं होगा। अब इसकी वैल्यू जो है वो एक पॉजिटिव रैशनल नंबर या एक नेगेटिव रैशनल नंबर हो सकती है। ठीक है, इसी तरह से अगर हम फर्दर इसको समझें, यानी यहाँ पर एक और मैं एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। फ़र्ज़ करें कि हमारे पास जो इक्वेशन है वो इस शेप में है, two times x square plus five x equal to zero, और आपसे कहा जाता है, पूछा जाता है क्या ये Quadratic Equations है, तो सबसे पहले आपने क्या देखना है, एक्स वेरिएबल की हाईएस्ट एक्सपोनेंट जो कि टू है, जिसकी बेस पे हम ये कहेंगे कि ये एक सेकंड डिग्री पॉलिनोमियल इक्वेशन है और ये Quadratic Equations है। ठीक है, तो यहाँ से आपने जो बात ऑब्जर्व की, जो आपके ऑब्जर्वेशन में आई वो ये आई कि इसमें जो मिसिंग टर्म थी, अगर हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से रिजेंबल करें तो हमने देखा कि इसमें जो मिसिंग टर्म है वो सी है जो इसमें नहीं लिखी हुई। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास Quadratic Equations में सी जो कि कांस्टेंट टर्म है अगर ज़ीरो हो जाए या कोई पॉजिटिव नंबर रैशनल नंबर आ जाए या कोई नेगेटिव रैशनल नंबर आ जाए, तब भी इक्वेशन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, वो सेकंड डिग्री इक्वेशन ही रहती है, यानी एक एक आपके पास Quadratic Equations ही रहती है। ठीक है, अब फर्दर हम इसको समझते हैं। देखें एक और एग्जांपल से मैं इसको समझाता हूँ इस तरह से कि हमारे पास इक्वेशन इस तरह से है कि टू टाइम्स एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस टेन लिखा हो, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। अब आपसे पूछा जाता है क्या ये Quadratic Equations है, तो आप सबसे पहले क्या चेक करेंगे, इसमें एक्स वेरिएबल जो इसमें शामिल है इसकी हाईएस्ट एक्सपोनेंट जो कि टू है, जिसकी बेस पे आप कहेंगे कि ये एक सेकंड डिग्री पॉलिनोमियल इक्वेशन है और इस वजह से ये क्या है जी, ये Quadratic Equations भी है। ठीक है, तो बात समझ गए होंगे। अब अगर आप इसको सेम ऊपर जो मैंने आपको अभी Quadratic Equations की स्टैंडर्ड फॉर्म बताई है, इससे अगर रिजेंबल करें तो आप देख रहे हैं कि इसमें जो मिसिंग टर्म है वो ये यानी हमारे पास जो बी एक्स है ये मिसिंग टर्म है, और इसमें इसकी मिसिंग होने की जो वजह है वो ये है कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स जो है वो इसमें क्या है जी, ज़ीरो है। अब यहाँ से हम ये बात कर सकते हैं कि ऐसी सेकंड डिग्री इक्वेशन जिसमें coefficient of x square sorry x जो है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स जो है वो अगर ज़ीरो हो जाए या कोई पॉजिटिव रैशनल नंबर हो या कोई नेगेटिव रैशनल नंबर हो, तब भी वो जो इक्वेशन है वो Quadratic Equations ही रहती है। तो आज के इस टॉपिक में हमने जो बात समझी वो ये समझी कि Quadratic Equations क्या होती है और क्या इसका कंसेप्ट है, और फर्दर हमने ये देखा कि अगर इसमें वेरिएबल हम चेंज भी कर दें, यानी एक्स की जगह अगर वाई भी वेरिएबल लिख दिया जाए या z लिख दिया जाए तो इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। बेसिक जो इसकी डेफिनेशन है या इसका जो कंसेप्ट है वो हमने आज समझा।